भारत में कार कंपनियों ने october दो हज़ार बाईस कार सेल्स रिपोर्ट जारी कर दी है और ज्यादातर कंपनियों ने कारों की बिक्री में सालाना ग्रोथ दिखाई है। मारुति सुजुकी टॉप पोजिशन पर कायम है और इसके बाद ह्यूंदै मोटर्स, टाटा मोटर्स, महिंद्रा एंड महिंद्रा, किआ मोटर्स, टोयोटा और होंडा समेत अन्य पॉपुलर ऑटोमोबाइल कंपनियां हैं। आप भी अगर इन दिनों नई कार खरीदने की सोच रहे हैं तो पहले जान लें कि भारत में दस सबसे बड़ी कार कंपनियों ने पिछले महीने यानी अक्टूबर दो हज़ार बाईस में कितनी कारें बेची हैं। मारुति सुजुकी और ह्यूंदै की कितनी कारें बिकी? भारत की टॉप दस कार कंपनियों की अक्टूबर दो हज़ार बाईस सेल्स रिपोर्ट देखें तो मारुति सुजुकी पहले स्थान पर कायम है और इस इंडो जापानी कंपनी ने पिछले महीने भी सबसे ज्यादा यानी एक लाख चालीस हजार तीन सौ सैंतीस कारें बेची। इसके बाद ह्यूंदै मोटर्स दूसरी सबसे बड़ी कार कंपनी है, जिसकी कुल अड़तालीस हजार एक यूनिट अक्टूबर दो हज़ार बाईस में बिकी है। टाटा मोटर्स तीसरी सबसे बड़ी कार कंपनी है, जिसकी कुल पैंतालीस हजार दो सौ सत्रह यूनिट पिछले महीने बिकी है। महिंद्रा एंड महिंद्रा चौथे नंबर पर है, जिसकी कुल बत्तीस हजार दो सौ अट्ठानवे यूनिट अक्टूबर दो हज़ार बाईस में बिकी है। इसके बाद किआ मोटर्स पांचवें नंबर पर है, जिसकी पिछले महीने कुल तेईस हजार तीन सौ तेईस यूनिट बिकी है। इन सभी कार कंपनियों की मंथली सेल घटी है। टोयोटा, होंडा और रेनो की कारें। अक्टूबर दो हज़ार बाईस कार सेल्स रिपोर्ट देखें तो टोयोटा मोटर्स टॉप दस लिस्ट में छठे नंबर पर है, जिसकी पिछले महीने कुल तेरह हजार एक सौ तैंतालीस यूनिट बिकी है। इसके बाद होंडा कंपनी है, जिसकी कुल नौ हजार पाँच सौ तैंतालीस यूनिट बीते महीने बिकी है। आठवें नंबर पर रेनो है, जिसकी कुल सात हजार सात सौ अठहत्तर यूनिट पिछले महीने बिकी है। इसके बाद नौवें नंबर पर एम जी मोटर इंडिया है, जिसकी कुल चार हजार तीन सौ सड़सठ यूनिट पिछले महीने बिकी है। दसवें नंबर पर फॉक्सवैगन है, जिसने बीते अक्टूबर कुल तीन हजार पाँच सौ दस कारें बेची हैं। स्कोडा ने पिछले महीने तीन हजार तीन सौ नवासी, निसान ने तीन हजार इकसठ यूनिट, सिट्रोएन ने एक हजार एक सौ पचासी कारें और जीप ने कुल एक हजार एक सौ छत्तीस कारें बीते अक्टूबर में बेची है।